यही सब गलती की वजह से जो है ना बच्चे की कॉपी चेक नहीं होती है। जी हाँ, कॉपी तक चेक नहीं होती है, रिजल्ट पेंडिंग में हो जाता है, नेट पे इंटरनेट पे रिजल्ट अपलोड नहीं होता है और फिर वो छाती पीटते रहता है। यहाँ पे आ जाता है मेरे पास थरिया लोटा बजाने कि गुलशन सर ऐसे हो गया, ऐसे हो गया। मैं यहाँ पे आपको सब कुछ बता देता हूँ और ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ऐसी गलती ना हुए, क्योंकि पिछले साल भी बहुत से बच्चे ने कुछ गलती कर दिए थे जो वीडियो नहीं देखे थे और बाद में पछता रहे थे कि काश हम पहले ये वीडियो क्यों ना देख लिए। हाँ, तो आपको हम यहाँ पे पहले दे देते हैं, एग्जाम से पहले ये वीडियो देख लीजिए, ठीक है। हाँ, आपको 400 प्लस नंबर आएंगे पहले कर देते हैं अगर ये वीडियो देख लेंगे तो, क्योंकि आप गलती ही नहीं किए रहेंगे तो आपका सब कुछ ओके ओके रहेगा, तो एग्जामिनर भी ओके करेगा, इंटरनेट पे ओके रिजल्ट शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम सब कुछ आपको बता देंगे, हाँ, कि इस साल जो है बोर्ड परीक्षा में एक भी गलती नहीं करना है, ठीक है। ऐसे यहाँ पे हम कुछ गलती बताएंगे जिनमें से आपको एक भी गलती नहीं करना है एग्जाम में, ठीक है। हाँ, तो कॉपी आपका जो है ना चेक होंगे और रिजल्ट भी आएंगे, लेकिन अगर इनमें से एक गलती कर देता है तो हमको लगता है यहाँ पर आपका कॉपी भी चेक नहीं होंगे। जी हाँ, एग्जाम कॉपी चेक नहीं होंगे। जब कॉपी चेक नहीं होंगे तो रिजल्ट तो दूर की बात है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको बता दूं, सबसे पहले एग्जाम में लेके जाना है। बहुत से बच्चे जो है ना ये एक गलती करिए देते हैं, इनमें से कुछ कुछ नहीं लेके जाते हैं और वहां पे एग्जाम केंद्र पे समझ है ना परीक्षा वाली बात होता है, घुसने नहीं देता है भाई, बहुत कानने लगता है, रोने लगता है, मीडिया वाला सब भी आ जाता है, लेकिन होता क्या कुछ नहीं, उसका रिजल्ट चला जाता है, मतलब वो एग्जाम नहीं दे पाता है, ठीक है, क्योंकि वो पॉलिसी होता है, ठीक है, पॉलिसी होता है। तो इसीलिए आपको हम बता दूं, बहुत से बच्चे आधार कार्ड नहीं लेके जाते हैं, ये गलती करते हैं। सबसे पहले हम इसी बताएंगे, सबसे पहले हम इसी को बताएंगे। देखिए यहाँ पे समझने वाली बात है, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए भाई, ये कोई मजाक नहीं है। देखिए एग्जाम वाली बात है, मान लो एग्जाम केंद्र पे आप गए और पता चला कि वहां पे आधार कार्ड भी खोज रहा है और बिना आधार कार्ड के प्रवेश नहीं होने देगा, घुसने नहीं देगा एग्जाम हॉल में, तो सोचो आप पर कैसा बीतेगा भाई, समझ रहे हैं आपका फीलिंग्स वो हम ही समझ सकते हैं, क्योंकि हाँ हाँ ठीक है, हम आप ही का एज क्या है तो हम समझ सकते हैं, ठीक है। बाकी तो हाँ, लेकिन वहाँ का जो होते हैं टीचर लोग वो सब नहीं समझेंगे, क्योंकि समझेंगे भी बट उनको अलाउ नहीं होता है यार, ठीक है। उनको बोर्ड ऑफिस से ही परमिशन दिए होते हैं कि ऐसे बच्चे को एंट्री नहीं देना है, एंट्री नहीं देना है ऐसे बच्चे को तो नहीं देना है, ठीक है। तो इसलिए आधार कार्ड लेके जाएंगे। अब बहुत से बच्चे यहाँ पे फोटो कॉपी लेके जाएंगे, नहीं यार ओरिजिनल लेके जाना, ओरिजिनल वाला आधार कार्ड लेके जाना है, क्लियर ना। अच्छा, क्योंकि बहुत से बच्चे को मैंने भी देखा है नहीं लेके जाता है, नहीं लेके जाता है। एडमिट कार्ड तो ओरिजिनल वाला लेके जाना, ये सबको पता होता है। हाँ, और हो सके तो पहला दिन पंजीयन संख्या भी पहले लगता था, बट अब पंजीयन संख्या जो होता है रजिस्ट्रेशन कार्ड, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कार्ड जो होता है वो अब नहीं लगता है, लेकिन एडमिट कार्ड और आधार कार्ड ये दो चीज इनफ है, इतना जरूरी है, ठीक है, इतना आपको रिक्वायर्ड है, मतलब इतना लेके जाना ही जाना है, क्लियर ना। अच्छा, अब बहुत से बच्चे को लाइक मैंने भी देखा है कि एग्जाम हॉल जाते समय, I mean exam केंद्र जाते समय वो मार्केट में रास्ते में दुकान में पेन खरीद लेता है और एग्जाम हॉल घुस जाता है और पता चलता है कि नहीं ये पेन रुक रुक के धुक धुक के चल रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो नया पेन होते हैं। तो आपको नया पेन लेके नहीं जाना है, आपको पुराना लेके पेन जाना है, लेकिन सही से चलने वाला, सही से उगने वाला पेन लेके जाना है। कैसा पेन लेके जाना है आपको हम थोड़ा सा यहाँ पे दिखा दूं। लाइक ये देखिए, ये हमारे पास कितना पुराना पेन है भाई, ऐसे पेन लेके जाना है आपको। बट वो पेन लेके जाना है जो कि आपका, समझ रहे हैं, यहाँ पे हाथ अच्छे से बैठा हो, हैंड राइटिंग अच्छे से होता हो, कॉपी में मतलब प्रैक्टिस हो गया हो, ठीक है। ऐसा पेन लेके जाना है और रुक रुक के धुक धुक के ऐसा पेन नहीं लेके जाना है। हाँ, एक दिन पहले से तैयार कर लेना है कि मुझे ये पेन लेके जाना है, ठीक है। और ऐसा भी पेन लेके जा सकते हैं, दो टकिया तीन टकिया वाला, ठीक है। लाइक ऐसा पेन लेके, ऐसा पेन होनी चाहिए। तो यहाँ पे ब्लैक एंड ब्लू पेन होनी चाहिए। अब कहेंगे सर ब्लैक पेन, हाँ ब्लैक पेन, सर आप यहाँ पे चौक जाएंगे, सर ब्लैक पेन आप क्या बोल रहे हैं सर, ब्लैक पेन। जी हाँ, बहुत से बच्चे जो है ना ब्लैक पेन का नाम मतलब सुनते ही समझ गए, हाँ, क्योंकि बहुत से वो ब्लू पेन यूज करते हैं बोर्ड एग्जाम में। हाँ, तो उनको मैं कहूंगा आप ब्लू पेन ही यूज कीजिए, लेकिन जो ब्लैक पेन यूज करना चाहते हैं तो वो ब्लैक पेन ब्लू पेन दोनों करनी चाहिए। यह है कॉपी लिखने का सही तरीका। अगर हम सही तरीके की बात करूं तो आपको ब्लैक पेन भी एग्जाम में यूज करना चाहिए, ब्लू पेन भी करना चाहिए। कैसे करना चाहिए, यहाँ पे आप सवाल उठाएंगे, सर कैसे हम यूज करें ब्लैक पेन और ब्लू पेन, कहाँ कहाँ इस्तेमाल करें, ठीक है, तो ये भी बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, आप थोड़ा सा बने रहिए वीडियो पेन तक। हाँ, तो एग्जाम में कैसा पेन लेके जाना है भाई, सही से चलने वाला पेन लेके जाना है, आधार कार्ड एडमिट कार्ड लेके जाना है। और यहाँ पर देखिए बहुत से बच्चे जो है ना स्केल इंची, मतलब स्केल इंची समझ रहे हैं, दोनों एक ही होता है, हम दोनों लिख लिए हैं ताकि किसी बच्चे को समझ आए कोई वर्ड, ठीक है। ये लेके जाना है, पेंसिल लेके जाना है, चांद प्रकार, अगर आप मैथमेटिक्स स्टूडेंट लाइक टेंथ के स्टूडेंट ट्वेल्थ के स्टूडेंट ये सब मैथमेटिक्स सब्जेक्ट लेते हैं, ठीक है, तो इसको चांद प्रकार, टेंथ वाले को चांद और प्रकार की ज्यादा आवश्यकता है, मतलब जरूरी है, ठीक है। और ट्वेल्थ वाले की यहाँ पे पेंसिल जो राइट होते हैं, लाइक ये वाला पेंसिल, ये वाला पेंसिल, ठीक है, ऐसा ही पेंसिल होनी चाहिए, इसको हम पेंसिल कहते हैं, मतलब राइट कहते हैं, ठीक है। ये सब लेके जाना है। मैथ्स के ग्राफ बनाने में आपको समझ रहे हैं ना, हाँ ज्यादा हम नहीं बोलेंगे भाई, आप खुद समझदार हैं, आप खुद समझदार हैं, और सब्सक्राइब कर लेना भाई, ठीक है। बारह क्वेश्चन पेपर आ जाएंगे, देखते हैं, आएंगे तो आपको यहीं पे मिल जाएंगे। सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन करके रहना ताकि बाद में छाती पीटने का नौबत ना आए, ठीक है ना। पहले कह देते हैं, ये सब कहना नहीं चाहिए, पता नहीं किसी को गुस्सा भी लगता होगा कि ये क्या क्या बोलते जा रहे हैं, तो कोई बात नहीं भाई, ठीक है, गुस्सा मत लेना, ठीक है, गुस्सा नहीं, हम फनी मोमेंट में बोलते हैं, जी हाँ, हम फनी मोमेंट में बोलते हैं। बहुत सारे बच्चे जो भी सोचते होंगे, लेकिन हम फनी मोमेंट में बोलते हैं, समझ रहे हैं, एकदम दिल से बोलते हैं, थोड़ा मजाक टाइप का, समझे ना। हाँ देखिए, एक्स्ट्रा में मार्क्स लेके जाना है, मार्क्स जरूरी अब नहीं है, यहाँ पे कोविड नहीं है, बट फिर भी एक्स्ट्रा में रख लेना यार, वहाँ पे गार्जियन होंगे, कोई साथी सब होंगे ना, उसको दे देना। अगर वहां पे देखेंगे कि वहाँ सिचुएशन कैसा है, जी हाँ, माहौल कैसा है भाई, एग्जाम हॉल के टाइम वहां पे माहौल कैसा है, मास्क खोज रहा है कि नहीं खोज रहा है, खोज रहा है तो पहन लेंगे, तो लेके जाएंगे तब ना जी।
नहीं लेके जाएंगे तो समझ रहे हैं ना, एक लोचा लग जाएगा। तो ये सब लेके जाना है। तो पता चला आपको क्या क्या लेके जाना है, एडमिट कार्ड लेके जाना, ओरिजिनल वाला भाई, आधार कार्ड ओरिजिनल वाला, पुराना वो भी सही से पेन चलने वाला, ऐसा नहीं पुराना ले लिया पता चला वो पेन चल ही नहीं रहा, उग नहीं रहा है, ठीक है। तो ऐसा पेन नहीं लेके जाना है, मतलब सही से चलने वाला पेन लेके जाना है, प्रैक्टिस वाला पेन लेके जाना है भाई। स्केल या इंची, पेंसिल चांद प्रकार की जरूरी है तो लेके जाना। अगर आप टेंथ के मैथमेटिक्स स्टूडेंट हैं तो ये दोनों आपको जरूरी पड़ेंगे, ठीक है। हाँ, ग्राफ बनाने में वो जो आते हैं, ग्राफ के अलावा भी एक आते हैं, ठीक है, वो बनाने में, हाँ एक्स्ट्रा में मार्क्स रख लेना है भाई, ठीक है। अब चोरी नहीं करना भाई, क्योंकि चोरी बहुत से बच्चे को लाइक मैंने भी देखा है, कहता है सर मेरे बगल में जो बैठा था तेज स्टूडेंट था, काफी टैलेंट था, मैंने तो छाप लिया सर, वो भी हमको देखने दिया। नहीं भाई, ऐसा नहीं करना, क्योंकि उसका जो पेपर कोड होगा, I mean set जो होता है, किसी का ए सेट होता है, किसी का बी सेट होता है, किसी का सी डी, इसी तरह सेट होते रहता है। मतलब कि आपका जो प्रश्न, जो प्रश्न आपका एक नंबर में है वो प्रश्न उसका पांच में रहेगा या छह में रह सकता है, इसी तरह। मतलब तो चोरी नहीं करना, नहीं तो आप फंस जाएंगे, समझ रहे हैं ना। किसी का देख देख के नहीं लिखना है, नहीं तो आप गलत ही लिख लेंगे। ऑब्जेक्टिव में भी बहुत से बच्चे यही करते हैं, देखते हैं किसी देखते हैं किसी का, अरे वो डी नंबर रंगा है, पांच का डी रंगा है, तो वो भी पांच का डी रंग लेता है। नहीं, ऐसा नहीं करना, क्योंकि सेट अलग होता है भाई, सेट अलग होता है, पेपर कोड अलग होता है। चलिए देखिए ध्यान से समझिए, ब्लैक एंड ब्लू पेन का यूज हम बता रहे हैं उपयोग। देखिए बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि ब्लैक और ब्लू पेन यूज करना चाहता है, ठीक है। बता दूं, अगर आप ब्लू पेन से ही लिखते हैं तो आप ब्लू पेन से ही लिखेंगे, ब्लैक पेन यूज नहीं करना है, क्योंकि ब्लैक पेन यूज करने के लिए आपको प्रैक्टिस चाहिए, पांच दिन से आपको प्रैक्टिस करने होंगे, और प्रैक्टिस आप नहीं करना चाह रहे हैं तो ब्लैक पेन से नहीं लिखिएगा, ब्लू पेन से काम बन जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, हम लेते हैं हंड्रेड परसेंट आपका गारंटी, ठीक है। लेकिन हाँ, बहुत से बच्चे जो ब्लू पेन और यहाँ पे ब्लैक पेन यूज करेंगे तो इस तरह करेंगे, इस तरह से करेंगे, आप थोड़ा देख लीजिए, समझ लीजिए। प्रश्न संख्या चार के चार का उत्तर जो भी होगा ये ब्लैक पेन से लिखेंगे, अंडरलाइन करेंगे। अब यहाँ पे आंसर लिखेंगे ब्लू पेन से, बट यहाँ पे जो मेन कीवर्ड है, मेन पॉइंट है, मेन जो टॉपिक है, उसको यहाँ पे ब्लैक पेन से लिखना है। जैसे यहाँ देखिए मालती के पति का नाम महेश्वर था, क्वेश्चन में पूछ रहा था मालती के पति का क्या नाम था, ठीक है, तो यहाँ पे महेश्वर है, तो यहाँ पे महेश्वर है, तो इस तरह से महेश्वर को हम ब्लैक पेन से लिखेंगे। जहां पे देखिए खंड ब लघुत्तरीय प्रश्न, तो ये सब यहाँ पे आपको ब्लैक पेन से लिखना है, ठीक है। और प्रश्न वन उत्तर आवेश संरक्षण का सिद्धांत, ये मेन क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन रहता है मेन पॉइंट होता है, ठीक है, इसी का आंसर लिखना होता है। तो ये ब्लैक पेन से लिखेंगे, अंडरलाइन करेंगे और यहाँ पे ब्लू पेन से उत्तर देंगे। इसमें जो मेन आंसर लिखते समय जो मेन कीवर्ड होंगे उसको हम ब्लैक पेन से लिखेंगे। जैसे बेंजामिन फ्रैंकलिन, यहाँ पे आवेश का सिद्धांत बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया, तो ये मेन पॉइंट है, किसी का नाम भी हो गया, तो इसको ब्लैक पेन से लिखेंगे। तो ये हुआ ब्लैक पेन और ब्लू पेन यूज करने का सही तरीका। अब बहुत से बच्चे सोचेंगे सर अगर हम ब्लैक पेन यूज नहीं करेंगे तो, तो कोई दिक्कत नहीं भाई, कोई दिक्कत नहीं, आप ब्लू पेन से ही सब कुछ ब्लू पेन से लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। चलिए ज्यादा हम बातें ना करेंगे, आगे बात कर लेते हैं। बोर्ड कॉपी में एक से तीन पेज जो है ना उसमें कट क्रॉस ये गलत उत्तर नहीं करना है। जैसे मान लो, मान लीजिए ये एग्जाम कॉपी है, ठीक है, एग्जाम कॉपी है, जैसे आपको हम अच्छे से बता दूं, बहुत से बच्चे यहाँ पे गलत करेंगे। देखिए ये हमारा एग्जाम कॉपी, हालांकि ये है प्रश्न पेपर, लेकिन मान लो ये उत्तर कॉपी है, ठीक है, तो इसमें आप रोल कोड, रोल नंबर सब कुछ फिलअप करेंगे, ये फ्रंट पेज के। अब ये जो फ्रंट पेज है ना, अब इसके ऐसे उल्टा है, इसमें जो सादा पेज है इसमें आंसर नहीं लिखना भाई, आंसर यहाँ से लिखना। I repeat कर दूं, ये जो फ्रंट पेज होते हैं इसमें नाम लिखेंगे, रोल कोड, और पाली लिखेंगे, कौन सा सीटिंग है, ठीक है, कौन सा हिंदी मीडियम है कि इंग्लिश, ये सब लिखेंगे, बता दिए सब कुछ, ठीक है। तो इसमें लिखें तो बाय चांस अगर ये पन्ना खाली दिखे तो इसमें आंसर नहीं लिखना, आंसर यहाँ से लिखना शुरू करना है और यहाँ पे अच्छे से लिखना है, 3 पेज लिखना है, एक पेज और पन्ना मान के चलो एक पन्ना दो पन्ना, कम से कम 3 पन्ना जो है ना आपको अच्छे से लिखना है, कट क्रॉस कहीं नहीं करना है, ठीक है। अब कहेंगे सर मेरा हैंडराइटिंग खराब है तो क्या करें सर, ये भी बता रहा हूं, लेकिन उससे पहले बता दूं कट क्रॉस से बचने के लिए ऐसा क्या किया जाए जो कि कट क्रॉस नहीं हो, तो इसके लिए आपको जो है ना प्रश्न पेपर में ध्यान से सुनिए भाई, ध्यान से सुनिए, इसके लिए प्रश्न पेपर में जो भी प्रश्न का उत्तर आपको अच्छे से आता हो सबसे पहले उनका ही आंसर लिखेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे 1 2 3 से हम उत्तर देते जाए, नहीं, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। आप अपना मन चॉइस आपको जो याद है, मान लो 1 याद नहीं है कोई बात नहीं, 2 याद है पहले 2 ये का देंगे आंसर। तो ऐसे में जो है ना कट क्रॉस नहीं होंगे, आपका 1 से 3 पेज अच्छे से जाएंगे, because first impression is last impression. आगे है प्रश्न पेपर में जो क्वेश्चन का आंसर आपको याद है सबसे पहले उसे ही लिखेंगे, जैसा कि हमने बताया अभी अभी रिपीट किया। आगे है क्लासरूम में, I mean exam hall में परीक्षा देते समय अटेंडेंस शीट में अपने अटेंडेंस जरूर भरें और सिग्नेचर करना ना भूलें। जी हाँ, रोल कोड, रोल नंबर ये सब फिल करने के 10 मिनट बाद, I mean आप जब कॉपी लिख रहे होंगे 10 मिनट बाद टीचर या मैम आएंगे, आपके कॉपी लेंगे, वहां पे सिग्नेचर करेंगे और आपको अटेंडेंस शीट देंगे। तो आपको उसमें जो है ना अटेंड हो जाना है, वहां पे कुछ कॉपी नंबर, रोल नंबर, अपना नाम ये सब लिखे रहते हैं, तो जो जो वहां फिल करने बोलेंगे तो आप कर देंगे। ऐसे में क्या होगा, बोर्ड ऑफिस को पता चलेगा हाँ बच्चे ये एग्जाम देने आए थे, I mean बोले तो आपका हाजिरी बन गया, जैसे स्कूल कॉलेज में होते हैं। अब बाय चांस किसी कारण टीचर या मैम जो होते हैं वहां पे वो अटेंडेंस शीट लेके नहीं आया, भूल गया बाय चांस, तो ऐसे में आपको ही जाना है टीचर मैम के पास जो एग्जाम हॉल में रहते हैं, उनसे कहना है कि मुझे अटेंडेंस शीट दीजिए, मुझे अटेंड होना है। आगे है पैसे, इमोशनल बातें या शायरी, I mean love story, दुख भरी कहानी, ये सब जो है ना ये सब कतई नहीं लिखना है भाई, कॉपी में ये सब कतई नहीं लिखना है। अब कहेंगे सर ये सब तो हम मजबूरी में आके लिखते हैं सर, मुझे क्वेश्चन का आंसर याद नहीं होता है तो हम ये सब अपना दुख भरी कहानी थोड़ा सुना देते हैं कि मेरे पापा नहीं है, पैसे की दिक्कत होते हैं जिसके कारण हम पढ़ाई नहीं कर पाए, पैसे की दिक्कत की वजह से सर हम पढ़ाई नहीं कर पाए, सर हमें नंबर दे दीजिए, ये सब नहीं भाई, ये सब एग्जाम में नहीं सोचते हैं। तो आप कहेंगे तो क्या करें सर, हम तो मजबूरी में आके ऐसे लिख देते हैं दुख भरी दर्दी कहानी, ठीक है। तो देखिए ये सब लिखने से अच्छा है भाई कि आप मेरा ट्रिक लगा लीजिएगा, ठीक है, मेरा ट्रिक लगा लीजिएगा। हम ट्रिक जब बताए हैं ना, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब पे बता दिए हैं, सभी विषय में बता दिए हैं, ठीक है। जैसे आपको मैथ में कुछ नहीं आता या किसी प्रश्न का उत्तर नहीं आता, जैसे मान लीजिए प्रश्न पेपर में लाइक बहुत से क्वेश्चन होते हैं, प्रश्न पेपर में भाई बहुत से क्वेश्चन होते हैं, अब इस बहुत से क्वेश्चन में से किसी प्रश्न का उत्तर नहीं आए तो क्या करें, तो आपको ट्रिक लगा देना है, ठीक है। इसके लिए जो है ना यहाँ पे एंड स्क्रीन पे प्ले लिस्ट आ रहे हैं, आप इस प्ले लिस्ट में जाके सभी वीडियोज को बारी बारी से देख लीजिए, एग्जाम में काम आएंगे और आप एग्जाम के बाद मुझे ही याद करेंगे।